नमस्कार दोस्तो आप सभी का फिर से स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको पैसा और धन सुक सम्रदी सब कुछ अपने घर लाने के लिए एक ऐसा तोटका बताने वाले हैं जो ना तो आज तक आपने सुना होगा और ना ही किया होगा और जिस किसी ने भी किया होगा उसके घर में बरकत की कोई कमी नहीं रहे गई होगी तो दोस्तो अगर आप भी जानना चाते हैं इस टोटके के बारे में इस उपाय के बारे में तो आप इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें और पूरी विधी को अच्छी तरह से समझ लें क्योंकि दोस्तो ये टोटका या फिर ये उपाय तभी कारे करता है जब आप इसमें कोई भी गलती ना करें इसके लिए जरूरी है कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें और वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को और कमेंट बॉक्स में जै आखों टोने टोटके किये जा सकते हैं क्योंकि तवे से या कडाई से किये जाने वाले उपाय बहुत ही जल्दी अपना प्रवाव दिखाते हैं जातक अपनी मनो कामना को मन में रखते हुए जब भी ये उपाय टोटके करता है तो उसके उपाय बहुत ही जल्दी अपना अ इच्छा है, मन चाहाँ धन प्राप्त करना चाहते हैं, तो वे सभी आप कर पाएंगे, तो दोस्तों अगर आपको वीडियो चिल लगे, तो आप इसे लाइक अबश्य करें, और अपने दोस्तों वे रिस्तोदारों के साथ इसे शेयर करें, और कमेंट बॉक्स में जै बजरं करके ही रखना चाहिए, साथ ही आपको जिस प्रकार से हमने पहले भी अन्य वीडियो में बताया है, कि आपको अपनी घर के जाडू पर कभी पैर नहीं रखना चाहिए, और जाडू को हमेशा ही ऐसे ही रखना चाहिए, कि आपके घर में आने जाने वाले व्यक्तियों की न ज़र इस पर ना पड़े। यदि आवश्च रखता है किसी कारेक को करने के लिए या कोई खाना बनाने के लिए तो आप इसे निकालें, इस्तमाल करें, धो देने के बाद सुखाने के लिए से उल्टा रखें, लेकिन उसके बाद आप इसे सीधा करके ही अपने घर में रख आते हैं, इसलिए आपको अपने घर की रसोई को रात्री के समय खाना आदी बनाने के बाद वे खा लेने के बाद कभी भी गंदा या पिर जूटा नहीं रखना चाहिए, इसलिए कह जाता है कि रसोई में सभी बरतन आदियों को शाफ करके रखना चाहिए, उसमें जूटन कभी नहीं चोड़नी चाहिए, अगर किसी अवस्था के कारण या बीमारी के कारण आपको कभी एक दो दिन रखना पड़े तो कोई बात नहीं, लेकिन आप इसकी आदत कभी न बनाए, ऐसा देखने में आता है कि बहुत से लोग रात्री के समय जिनके घर में व्यक्ती कु इसके अलावा दोस्तों, अगर आपके घर में कलेश आदी की समभावना बनी रहती हैं, आई दिन जगड़े होते ही रहते हैं, तो आप इस बात पर भी गौर कीजिए, कि आपके घर में जब भी बरतन साफ होते हों, तो क्या उन्हें ठोक पीट कर, या पर उनमें से आज नहीं आनी चाहिए, क्योंकि जब ज़्यादा आवाजे आती हैं, बरतन आपस में टकरा कर खटकते हैं, तो घर में कलेश की स्थिति उत्पन हो जाती है, तो अगर आपके भी घर में ग्रेकलेश का माहौल है, तो आप इसे तुरन ठीक कीजिए, जिस प्रकार से घर में जूटे बरतन रखने से लक्षमी जाती है, वे धन की आवाग कम हो जाती है, उसी प्रकार से बरतनों के आपस में खटकने से घर में ग्रेकलेश होती है, तो अगर आप भी आए दिन होने वाले जगड़ों से परिशान हैं, तो आप अपने घर में होने वाले बरतनों की प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन आज की वीडियो में हम आपको आपकी रिसोई में मौझूद तवे से किये जाने वाला एक SIO उपाय बताने वाले हैं, जैसे करने से आप अपने जीवन की सभी मनुकामनाओं को पूर्ण कर सकते हैं, यदि आप अन्य भी वीडियो वेटोट के जानना चाते हैं, तो आप हमें एक बार कमेंट अवश्य करें, अन्यता आप कमेंट वोक्स में जै बजरणवली एक बार अवश्य लिखें, दोस्तो जब आप रात्री में अपना भोजन आदी समाप्त कर लें, उसके बाद अपने घर के सभी बरतनों को जब आप साफ कर ल जो की मासिक धर्म से गुजर रही हैं, अगर वे नहीं कर सकती हैं, तो वे अपने घर के किसी अन्य सदस्य से करवा सकती हैं, चाहें वे छोटा बच्चा ही क्यों ना हो, या फिर अपने पती दुवारा करवा सकती हैं, अपने छोटे बच्चे को या फिर अपने पती को एक अवश्य जलाएं। घर के आपके रसोई में किसी भी कौने में ना करके एक दीपक को माता अन्पूर्णा को याद करके उस दीपक को जला दे। देशी घीका हो तो अति उत्तम है। अनेता आप सरसों के तेल से भी ये दीपक जला सकते हैं। ऐसा करने से आपके घर में धनद आदी बनाने के लिए अपने घर के रसोई में परवेश करेंगे तो आप सबसे पहले पतीला रखकर चाय आदी नहीं बनाएंगे। बस गैज जलाकर सबसे पहले उस तेज पत्ते को और उस इलाइची को उस चूले पर जला देंगे। ये हो सकता है कि आप चिम्टे आदी क किसी की मदद से उस तेज पत्ते वे इलाइची को जला दें और जब जल जाए तब अन्य अपने कारे जैसे चाय बनाना खाना बनाना आदी कारे करें। बस इतना सा कारे आप यदि पढ़ते दिन करेंगे तो आपके घर में इतना धन आएगा कि आप यकीन भी नहीं कर कमेंट अवश्य करना होगा वे आपको कमेंट बॉक्स में जै बजरंग बली जै मातादी जै मालक्ष में ओम नमस्चिवाय किसी भी भगवान का नाम एक बार अवश्य लिख देना होगा बस हम समझ जाएंगे कि आप क्या चाहते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो में क